दोस्तों, काफ़ी लोग लोन ले लेते हैं। लोन जैसे कि मान लो ये फरवरी मंथ है, फरवरी मंथ में लोन करवा लिया किसी कंपनी किसी बैंक से और उनका सिविल अपडेट ही नहीं होता है और वो यहाँ वहाँ ईमेल करते हैं, कमेंट्स करते हैं, कोई रिप्लाई नहीं आता है। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप भी लोन लिए हैं, आपका सिविल अपडेट नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, क्या कोई इसका उपाय है, कोई तरीका है, तो डिटेल्स में बात करने वाले हैं। तो मेरा आपसे विनती है कि आप इस वीडियो को स्किप ना करके शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना और मुझे लाइक करके सपोर्ट कर देना, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों, मेरे पास एक ईमेल आया था और इन मैंने इनका डिटेल्स को जो है हाइड किया है। इनका दावा ये है कि मैंने लोन करवा लिया डी एम आई फाइनेंस से और अब तक मेरा सिविल अपडेट नहीं हुआ। नवंबर में करवाया था, तो इनका जो है नवंबर को छोड़ दो, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, तो वैसे तो अभी इनका 90 डेज दिवस नहीं हुआ है, फिर भी इनका सिविल जो है 90 दिवस के अंदर ही इनका अपडेटिंग होना चालू हो जाता है। बट इनके सिविल में कोई ऐसा चीज़ अभी अपडेट नहीं हुआ और ये परेशान है, हम क्या करें। और ये ये दिक्कत इनके लिए नहीं है, सभी के लिए है। काफ़ी लोग इस चीज़ को सोचते हैं। इसका मैं इसका आसान तरीकों में आपको बताऊंगा। देखिए, जब भी आप कभी लोन करवाते हैं, चाहे वो कंपनी हो, चाहे वो बैंक हो, चाहे आपने कोई मोबाइल ऐप कंपनी से ही लोन क्यों ना ले लिया, अगर वो NBFC रजिस्टर पूरा उसका अधिकार बनता है कि लोन आपका अगर चल रहा है तो उनकी तरफ से सिविल में रिपोर्ट जाने का पूरा पूरा अधिकार बनता है। आप सोचिए कि आपने लोन करवा लिया, जब हम फाइल को आगे भेजेंगे नहीं तो कहाँ से सिविल अपडेट होगा। ऐसा नहीं है कि भैया हमने लोन दे दिया और कोई आएगा हमसे लेकर जाएगा पूरा डिटेल्स जो है। दोस्तों, इसमें पूरा रोल होता है कंपनी बैंक का, जहां से आपका लोन चल रहा है। तो यहाँ पे कुछ लोग लापरवाही करते हैं और कुछ लोग जो है खुद से खुद की गलती से अपना सिविल बर्बाद कर लेते हैं। ऐसे कि मोबाइल नंबर जो लिंक है आधार कार्ड में उससे नहीं करवाया, किसी और से करवा लिया, इससे दिक्कत पैदा हो गया। दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपके संग होता है तो मेरा ये दो तरीका हमेशा याद कर लेना। पहला, आप किस सिटी से हैं, आपने सिटी का पहले नाम पता कर लीजिए। आपका सिटी जो भी है, दिल्ली है, मुंबई है, गुजरात है और जैसे कि हरियाणा है, क्या है, आपने राज्य का, अपने सिटी का नाम गूगल पे सर्च करना, RBI email ID Delhi, आपको आरबीआई का ईमेल आईडी मिलेगा।
और आपको आरबीआई को डिटेल्स में अपना जो है loan account number, mobile number, जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन है, सब कुछ हिंदी इंग्लिश जो भी आपको आता है टाइप करके आपको आरबीआई को ईमेल करना है। यकीन मानिए आरबीआई की तरफ से आपको रिस्पॉन्स आने में टाइमिंग लगता है, बट आपका सपोर्ट जरूर होगा, इतना आप विश्वास करना। आपको लिखना है कि मैंने लोन करवाया, मेरा सिविल अपडेट नहीं हो रहा है, मैं इस कंपनी से लोन लिया था, इतने का अमाउंट मिला था मुझे, इसकी EMI है, सारी चीज़ आपको मेंशन कर देना है। और याद रखना सिटी बाय सिटी आपको ईमेल करना है। अब ऐसा नहीं है कि आप अगर मुंबई से हैं तो दिल्ली के ईमेल आईडी पे आप ईमेल कर दें, जिस सिटी से है उसी सिटी पे आप ईमेल करें। अगर आपको ईमेल आईडी सर्च करने से नहीं मिलता है तो मेरा ईमेल आईडी आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप क्लिक करके मुझे जो है आप जो है ईमेल कर सकते हैं। मैं आपको ईमेल आईडी दे दूंगा, आपका जरूर हेल्प होगा, विश्वास कीजिए अगर आपके संग ऐसा होता है तो। देखिए कुछ लोग लापरवाही करते हैं, सिविल खराब हो जाता है, सिविल अपडेट नहीं होता है, ये सोचते हैं चलो कोई बात नहीं, आज नहीं हुआ तो कल हो जाएगा, कल नहीं हुआ तो परसों हो जाएगा। ऐसे करते करते उन, उनकी जो प्रॉब्लम बढ़ती जाती है और बाद में जब उनकी प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाती है तो वो परेशान होते हैं। देखिए सो अगर आपके संग गलत हो रहा है, आप आवाज़ उठाएं, इसके लिए आप खड़े हो जाएं और आप इसके लिए लड़ें, आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा। अब अपना जो इंडिया है ये डिजिटल बन चुका है, आपको पता है, सारा काम आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा। तो ये काम कीजिए, यकीन मानिए आपका जो सिविल है हंड्रेड परसेंट अपडेट होगा, उसकी पूरी इंक्वायरी आएगी, क्योंकि इसके लिए कोई आपका हेल्प नहीं करेगा, ना सिविल ब्यूरो करेगा ना कोई और करेगा। करके देख लो, आपको इसमें आरबीआई हेल्प करेगी। लाइसेंस किसने दिया है? आरबीआई ने दिया है। तो हम जो है क्या देखते हैं, एक कंपनी आरबीआई लिस्टेड है, एक कंपनी एनबीएफसी है। तो भैया जब इस विश्वास पे हम लोग लोन लेते हैं तो प्रॉब्लम तो आरबीआई को बताएंगे ना। सो प्लीज़ आप लोग एक काम करें, आपकी जो प्रॉब्लम है जरूर दूर होगी। और जिसको भी ईमेल लिखना नहीं आता है उसका भी मैं हेल्प करूंगा, बट आपको एक काम करना पड़ेगा खुद से, मैं तो करके नहीं दूंगा, बट आपको मैं अच्छे से बता दिया हूं। कोई भी अगर चीज़ें समझ नहीं आती है, ईमेल करना, पूरा आपका सपोर्ट करेंगे। तो चाहे किसी कंपनी का प्रॉब्लम है, ये मत सोचना कि मेरा बजा-, बजाज से हुआ है, होम क्रेडिट से हुआ है या किसी और कंपनी से हुआ है, जेस्ट मनी से हुआ है, किसी कंपनी का दिक्कत हो, इसके लिए आपको लड़ना पड़ेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा एक लाइक कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना। मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।